Hello friends, my name is Anish Vadhel और हम headandneck anatomy discuss कर रहे थे। देखो लास्ट वीडियो में हमने मसल्स ऑफ मैस्टिकेशन कंप्लीट कर ली है, ठीक है। तो आज का टॉपिक को थोड़ा लाइट रखते हैं, आज maxillary artery डिस्कस करते हैं। Maxillary artery देखो, एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी की हमने ब्रांचेस देखी थी, उसमें मैंने बताया था टर्मिनल ब्रांच थी और सबसे बड़ी ब्रांच थी, largest branch of external carotid artery, ठीक है। और इसके ना तीन पार्ट्स होते हैं और तीन पार्ट की टोटल सिक्सटीन ब्रांचेस होती है। देखो फर्स्ट पार्ट के बारे में डिस्कस करते हैं। फर्स्ट पार्ट की फाइव ब्रांचेस होती है। देखो ये फर्स्ट पार्ट का diagram है ना, आपको बी डी चौरसिया और विश्राम सिंह हो कोई भी बुक में मिलेगा नहीं, तो आप इसको अपनी नोटबुक में ड्रॉ कर लेना ताकि आप रिवाइज अच्छे से कर सको। देखो सबसे पहले एक आर्टरी निकलेगी first part of maxillary artery से, वो जाएगी फोरामेन ओवेल के थ्रू, और एक जाएगी फोरामेन स्पाइनोजम के थ्रू। ये जो आर्टरी फोरामेन स्पाइनोजम के थ्रू पास होगी ना, इसका नाम है middle meningeal artery. Middle meningeal artery हमने कहाँ डिस्कस की थी? मैंडिबुलर नर्व डिस्कस कर रहे थे तब डिस्कस की थी, ठीक है। रिवाइज करते चलो, headandneck में जितना पीछे का रिवाइज करोगे उतना ही आगे के कंसेप्ट स्ट्रांग होते जाएंगे। और फोरामेन ओवेल से जो पास होगी वो होगी एक्सेसरी मेनिंजियल आर्टरी। देखो फोरामेन स्पाइनोसम से गई वो है मिडल मेनिंजियल आर्टरी, और फोरामेन ओवेल से जाएगी वो है एसेसरी मेनिंजियल आर्टरी। फिर दो आर्टरी है जो ईयर के रिलेशन में है, मतलब ऑरिकल से रिलेटेड है। देखो इनका नाम क्या है, एक है deep auricular artery, deep auricular artery. देखो maxillary artery पे ना सिर्फ इसकी ब्रांचेस के नेम ही एसक्यू में या वाइवा में पूछे जाते हैं, इसके बारे में कोर्स और वो सब कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और दूसरी ब्रांच है ये है anterior tympanic artery, anterior tympanic artery. देखो दो आर्टरी थी, दो वो फोरामेन से रिलेटेड थी और दो आर्टरी ईयर से रिलेटेड, एक एंटीरियर टिम्पेनिक आर्टरी और एक डीप ऑरिकुलर आर्टरी। चार ब्रांचेस हो गई, पर फर्स्ट पार्ट की पांच ब्रांच होती, तो एक जो ब्रांच बच गई वो जाएगी मैंडिबुलर फोरामेन के थ्रू। मैंडिबुलर फोरामेन आगे जाके मैंडिबुलर कैनाल में कंटिन्यू होगा और फिर मेंटल फोरामेन से बाहर आ जाएगी। इस आर्टरी का नाम है इंफीरियर एल्वियोलर आर्टरी। देखो इंफीरियर एल्वियोलर आर्टरी है ना, ये इंफीरियर एल्वियोलर नर्व के साथ ही मूव करेगी, ठीक है। इंफीरियर एल्वियोलर नर्व कैसे, यहाँ मेंटल फोरामेन से बाहर आके मेंटल नर्व बन जा रही थी, तो वैसे ही ये भी मेंटल आर्टरी बन जाएगी। और तो और इंफीरियर एल्वियोलर नर्व है वो मैंडिबुलर फोरामेन में जाने से पहले ही एक ब्रांच दे दे रही थी, वो थी नर्व टू माइलोहाइड, और यहाँ पर ये है artery to mylohyoid, artery to mylohyoid.
तो देखो फर्स्ट पार्ट की पांच, पांचों ब्रांच क्लियर है। एक है मिडल मेनिंजियल आर्टरी और एक एसेसरी मेनिंजियल आर्टरी। ये कौन सा फोरामेन से पास हो रही है वो भी ध्यान रखना, ये फिगर की फॉर्म में याद रखना तो इजीली याद हो जाएगी। इसके लिए कोई अलग से mnemonic बनाने की ज़रूरत नहीं। mnemonic की जहाँ ज़रूरत होगी वहाँ पर मैं खुद mnemonic लेके आऊँ, ठीक है, तो उसकी बिल्कुल टेंशन मत लेना। फिर दो आर्टरीज ईयर से रिलेटेड है, एक है डीप ऑरिकुलर आर्टरी और एक एंटीरियर टिम्पैनिक आर्टरी, और एक लास्ट ब्रांच है वो है इंफीरियर एल्वियोलर आर्टरी जो मैंडिबुलर फोरामेन से पास होगी और मेंटल फोरामेन से बाहर आएगी तब मेंटल आर्टरी बन जाएगी, पर उसके पहले एक आर्टरी टू माइलोहाइड दे देगी। देखो फर्स्ट पार्ट के बारे में इतना ही था। फिर second part of maxillary artery, second part of maxillary artery है, इसकी भी पांच ब्रांचेस है और इसकी पांच ब्रांचेस को याद कैसे रखोगे? मसल्स ऑफ मैस्टिकेशन को याद रखो। मसल्स ऑफ मैस्टिकेशन आपको याद है ना, तो ये सेकंड पार्ट तो बहुत ईजी है। देखो डीप टेम्पोरल आर्टरी मतलब टेम्पोरलिस मसल, फिर मैसेटर, मैसेट्रिक आर्टरी मतलब मैसेटर मसल, फिर आर्टरी टू लेटरल टेरिगॉइड और आर्टरी टू मीडियल टेरिगॉइड। याद रखने वाली चीज़ क्या है, ये बकल आर्टरी, बकल आर्टरी मतलब बक्सीनेटर से रिलेटेड होगी और बक्सीनेटर को एक्सेसरी मसल ऑफ मैस्टिकेशन भी बोलते हैं, ठीक है, accessory muscle of mastication. Buccinator का काम होता है वो ब्लोइंग, सकिंग, इसमें हेल्प करता है। तो फेस वाला वीडियो में भी थोड़ा बहुत डिस्कस किया था, और ठीक है, अभी इतना याद रखना, ये पांच ब्रांच होगी। फिर थर्ड पार्ट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है maxillary artery का, इसकी सिक्स ब्रांचेस होती है और इसमें ये mnemonic याद रखना, पिक पास। ये mnemonic पे हंसने की ज़रूरत नहीं है, ये mnemonic याद रखना, आपकी सारी थर्ड पार्ट की ब्रांचेस आपको आराम से याद हो जाएगी। देखो इसमें पी से मतलब है posterior superior alveolar artery, posterior superior alveolar न होती वैसे ही पोस्टीरियर सुपीरियर एल्वियोलर आर्टरी। फिर पोस्टीरियर सुपीरियर एल्वियोलर न होती वो आगे इंफीरियर और इंफ्रा ऑर्बिटल नर्व बना रही थी, तो दूसरी ब्रांच होगी इंफ्रा ऑर्बिटल आर्टरी। ऐसे चीज़ों को लिंक करते रहना headandneck पर खास, तो आपको याद रखने में बहुत ही आसानी होगी। फिर जी से ग्रेटर पैलेटाइन आर्टरी। देखो ये mnemonic आपको मिलेगा नहीं दूसरी जगह पे, ये, अ, bdc में ऐसे सीक्वेंस में थी, मैंने वो उन, उनके पहले लेटर लेके ये mnemonic बना दिया है, ठीक है। तो ऐसे याद रखना पिग पास, तो आपको सारी ब्रांचेस याद हो जाएगी, ठीक है। पिग हो गया, फिर पास, पी से फेरेंजियल आर्टरी, फेरेंजियल आर्टरी, फिर आर्टरी टू ए से आर्टरी टू टेरिगॉइड कैनाल। देखो नर्व टू टेरिगॉइड कैनाल थी, उसको विडियंस नर्व भी बोलते थे, तो इसको क्या बोलेंगे, इसको विडियंस आर्टरी बोलेंगे, विडियंस आर्टरी, ठीक है। तो नर्व और आर्टरी, खासकर maxillary artery में नर्व से रिलेट करके चलना तो आपको सारी चीज़ें आसानी से याद हो जाएगी। फिर एस से स्फीनोपैलेटाइन आर्टरी, स्फीनोपैलेटाइन आर्टरी है ये है ना, जैसे maxillary artery है एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी की सबसे बड़ी ब्रांच है, वैसे ही ये स्फीनोपैलेटाइन आर्टरी है वो भी लार्जेस्ट ब्रांच है maxillary artery की, largest branch of maxillary artery. और देखो ये आपको अभी समझ में नहीं आएगा, पर एक और पॉइंट लिख लो ताकि रिवाइज करो ना तब आपको अच्छे से चीज़ों पर रिलेट कर सको। इसको आर्टरी ऑफ एपिस्टेसिस भी बोलते हैं। एपिस्टेसिस मतलब नोज ब्लीडिंग की आर्टरी है ये। नोज ब्लीडिंग होती है, पता है गर्मी में कभी किसी को नोज ब्लीडिंग हो जाए वो इस आर्टरी की वजह से होता है एपिस्टेसिस, मतलब artery of epistaxis nose bleeding. ये मैं नेजल सेप्टम पढ़ाऊंगा ना तब बहुत ही डिटेल में इसको क्लियर कर दूंगा, पर अभी के लिए इतना याद रखो। देखो हो गए फर्स्ट पार्ट को diagram के फॉर्म में याद करना, सेकंड पार्ट को मसल्स ऑफ मैस्टिकेशन से रिलेट करके याद करना, और थर्ड पार्ट को ये mnemonic याद रखना, पिक पास, ठीक है। तो maxillary artery क्लियर हो जाएगी। तो maxillary artery को ख़त्म करते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको maxillary artery को कैसे मूव ऑन करना है उस पर ओरिएंटेशन क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट वीडियो में मोस्ट प्रोबेबली हम टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट स्टार्ट करेंगे, ठीक है। Thank you so much for watching.